नमस्कार दोस्तों, IRB व्लोग में मैं आपको स्वागत करता हूँ, गौरव, मैं आज एक विशेश टॉपिक को पर बात करने वाला हूँ, Harley Davidson की थोटल बॉडी क्लीनिंग और फ्यूर इंजक्टर क्लीनिंग के उपर, ये एक बाइक के लिए Harley Davidson लवर के लिए व्लोग है, फ्यूर इंजक्टर सिस्टम को आपकी बाइक के थोटल बॉडी को क्लीन करके रखेगा और आपकी बाइक को एक गुड हेल्थ देगा, राइडिंग के लिए आपको अच्छा कंप्रेशर मिलेगा, राइडिंग में आपको बहुत स्मूध राइड मिलेगी और पिक अप भी बहुत अच्छा रहेगा, इसके लिए आपको सबसे पहले अपनी बाइक को थोटल बॉडी को क्लीन करके रखना है, थोटल बॉडी इस अपस पार्ट आफ बाइक और थोटल बॉडी को हेल्दी रखने के लिए फ्यूल इंजेक्टर क्लीनिंग भी जो आपका फ्यूल इंजेक्टर है वो बिल्कुल प्रॉपर वर्क करें, उसके लिए मैं आपको एक प्रोड़क्ट दिखाने वाला हूँ, फ्यूल इंजेक्टर मोटर को हेल्दी रखने के लिए यह लिक्विड मॉली का प्रोड़क्ट है, लिक्विड मॉली मोटर बाइक 40 स्कूटर अडेक्टिवड है यह आप देख सकते हैं, जाँ आपको और शम्पर खने के लिए मॉली देख स्ट्वीड आपकोंगी करे लिक्विड मादियें आपकोंगाया। च्जाए प्रोड़क्ट आपकी बाई एक इंचेक्टर सिस्टम के लिए, फ्युल इंजेक्ट्टर जो है एक ऐसी टेकनलौजी है जो बिल्कूल नीट अन्चलीन चाहिए होता है आपकी लोगा को, साथ कंप्रेशर गाड़ी का टोटल आउटपुट आपके फ्यूल के उपर डिपेंड है तो जब इस प्रोड़क्ट को आप यूज करें तो सबसे पहले आप अपनी भाई की फुल टेंक कराएं फुल टेंक कराने के बाद अप्रॉक्स जो भी आप लॉंग राइट पे जाएं उस फुल टेंक का में ये पैट्रोल के साथ आप अडिक्टिव डाल दें और अप्रॉक्स आपका पूरा फूल टैंक में आपका हाफ के करीब पड़ेगा यह आपके फ्यूल टैंक के अंदर और इसे डालने के बाद आप लगवक डेड़ सो दो सो किलोमेटर या सौ किलोमेटर की जो भी राइड आपकी हो कंप्लेट उस फ्यूल को एक ही बार में खदम कर दें और उससे आपका फ्यूल इंजेक्शन जो इंटर्नल मोटर है वो बिल्कुल क्लीन हो जाएगा यहां जो नीचे थोटल बॉड़ी पे फ्यूल इंजेक्टर है वो बिल्कुल प्रॉपर क्लीन हो जाएगा और आपका जो फ्यूल इंजेक्शन एक लॉंग लास्टिंग और हेल्दी रहेगा, हेल्दी रहने के साथ आपके लिए पॉकेट फ्रेंडली भी है, ये प्रोड़क्त बहुत जादा अच्छा और बहुत सस्ता है, प्रोड़ाइसो रुपेई कीमत है, एवरी आप 5000 किलोमेटर के बाद अप एक लॉंग राइट पे निकल जाएं, आपका एक ही बार में पूरा फ्यूल इंजेक्शन फोटल बॉड़ी इंजेक्टर टोटल क्लीन हो जाएगा, 2000 किलोमेटर पर आपको याद रखना है, आपको अपनी फोटल बॉड़ी का जो यहां एयर फिल्टर का पार्ट है, इसे आपको बिल्कुल प्रॉपर क्लीनिंग करना है, एवरी 2000 किलोमेटर पर, ठोटल बड़ी अभी मैंने क्लीन कर लिये कपड़े से, वरना यह पूरा यह गंदा हुआ था, यह ठोटल एरिया, यह ठोटल एरिया आपको बिल्कुल क्लीन रखना है, इसको ऐसे कपड़े से यह बिल्कुल काले ग्रीस की तरह हो गया था यह, यह आपको एवरी 2000 किलोमेटर पर, अपनी कोई सी भी बाइक हो, मतला यह तो हार्ली के उपर है, हार्ली रेविट्सन की, सारी बाइक है जो भी आपके पास अविलेबिल है, कोई सी भी आप यूज करते हैं, वह आप इसको इंजिन का कंप्रेशर बिल्कुल अच्छा रहे, थोटल बॉडी क्लीन रहेगी, फ्यूल सप्लाई भी अच्छी जाएगी, और इंटर्नल रिंग जो है, और पिस्टन नहीं गटेगा, खराब नहीं होगा, क्योंकि इंडिया नोड्स जो है, सबसे बड़ी कमी है, इंडिय ठोटल बॉडी टोटल गंदी होती है, तो इसको आपको मैनेज करना होगा, आप कोई सी भी बाइक यूज करें, आप उसके लिए, डेफिनेटली एवरी 2000 किलो मेटर पर आप अपनी बाइक का एक अच्छा रिस्पॉंस चाहते हैं, तो डेफिनेटली आपको ये करना है, य और अदर्स बाइक भी आपके पास हैं, उस पे भी आप अपलाई करें, आप अपनी थोटल बॉडी और फिल इंजक्शन सिस्टम को क्लीनिंग रखें, और हेल्दी बनाएं, तो थेंक यू सो मच, आपको ये व्लोग अच्छा लगा हो, तो लाइक करें, शेयर करें, सब्स